Nilanjan News में आपका स्वागत है। हम रखते हैं हर खबर पर नजर और देते हैं आपको पूर्ण, नवीनतम और विश्वसनीय खबर। narendra modi सरकार को घेरने और विपक्षी पार्टियों को एकजुट करने के लिए कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने फिर से तैयारी शुरू कर दी है। इसी को देखते हुए सोनिया गांधी के नेतृत्व में शुक्रवार को 18 विपक्षी पार्टियों की एक अहम बैठक होगी। बिहार में आरजेडी, कांग्रेस और JDU के महागठबंधन टूटने के बाद पहली बार विपक्षी दलों की मीटिंग होने जा रही है। लेकिन खास बात यह है कि इस मीटिंग के लिए बिहार में bjp के साथ सरकार बनाने वाली JDU को भी न्योता भेजा गया है। JDU इस बैठक में शामिल होगी या नहीं, ये अभी साफ नहीं हो पाया है। डालते हैं एक नजर कि किन मुद्दों पर हो सकती है इस बैठक में चर्चा। संसद के मानसून सत्र में विपक्ष ने सरकार को चीन, मॉब लिंचिंग और राहुल गांधी पर हुए हमले जैसे मुद्दों पर घेरा। लेकिन सत्र खत्म होने के बाद केंद्र के खिलाफ क्या रणनीति हो, इस मुद्दे पर भी चर्चा की जा सकती है। साथ ही विपक्षी पार्टियों के नेताओं पर सीबीआई और सरकारी एजेंसियों की चल रही कार्रवाई पर भी चर्चा होने के आसार हैं। वहीं 27 अगस्त को पटना में होने वाली लालू प्रसाद की रैली को लेकर भी चर्चा हो सकती है। सभी विपक्षी पार्टियों के इसमें हिस्सा लेने की संभावना है। इसमें हिस्सा लेने के लिए तृणमूल कांग्रेस के अध्यक्ष ममता बनर्जी भी आएंगी। साथ ही मायावती, अखिलेश यादव, सीताराम येचुरी भी इस मीटिंग में शामिल होंगे। इनके अलावा आरजेडी, लेफ्ट, डीएमके, एनसी और जेएमएम के नेता इसमें शामिल होंगे। वहीं गुजरात राज्यसभा के कांग्रेस के खिलाफ वोट करने के बाद भी एनसीपी को न्योता भेजा गया है। बताया जा रहा है कि शरद यादव भी इस मीटिंग में आ सकते हैं।